सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। कैसे हैं दोस्तों? मैं हूं Jas from Sam and Jas Hair and Makeup Academy Mumbai.
चलिए आज एक और नया टॉपिक और बहुत कमाल का टॉपिक है। बहुत सारे स्टाइलिस्ट समझ ही नहीं पाते। आज आप देख सकते हैं कर्ली बाल, कर्ली हेयर के ऊपर एक तो स्टाइलिस्ट को काम करना बहुत मुश्किल हो जाता है, तो आज उसी के ऊपर बात करने वाले हैं कि कर्ली बाल अगर आपके क्लाइंट को आपको नेचुरली कर्ली बालों को दिखाना है, नेचुरल मतलब एक तो जल्दी भी काम करना है और नेचुरल भी दिखाना है, जैसे कि आप लोग वीडियो में देख सकते हो। तो आज सबसे पहले मैं आप लोग को बताऊंगा कि आपको लेना है थोड़ा सा पानी अपने हाथों में। हमारे जो क्लाइंट के हेयर हैं वो प्रॉपर वॉश किए हुए हैं हमने, और यहाँ पे कर्ल्स क्रीम है, what we are using it right now. तो इसको हाथ में लेना है आपको और इसको हीट देनी है बहुत, ये कर्ली बालों के लिए कि कर्ली बालों पे हम लोग नेचुरली, और ये कर्ली बालों पे ही आएगा, मतलब जिनके ऑलरेडी कर्ली बाल है ये उन्हीं के ऊपर कर सकते हो, सीधे बालों को ऐसे कर्ल्स नहीं कर सकते इस कर्ल क्रीम से, इसका आपको ध्यान रखना है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, प्रॉपर हेयर वॉश किया हुआ है, क्या किया हुआ है हम लोगों ने, शैम्पू कंडीशनर सब लगाया हुआ है प्रॉपरली, ओके। उसके बाद में सिरम की जगह पे अभी टॉवल ड्राई किया, टॉवल ड्राई करने के बाद में सिरम की जगह पे हम लोगों ने ये प्रोडक्ट लगाया है, okay, which is the curl cream. आप देख रहे हो पहले बाल हम लोग ने क्या किया था, पहले हाथों में थोड़ा पानी लिया, पानी लेके हम लोग ने हाथों में प्रोडक्ट लिया, उसको प्रॉपर हम लोगों ने हीट अप किया और उसके बाद हम लोग इवनली उसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं बालों पे, इवनली देख रहे हैं, आगे पीछे हर जगह पे, ऊपर नीचे एवरीवेयर, ताकि कोई भी पोर्शन पे ऐसा ना हो कि जो प्रोडक्ट है ना लगाओ, बहुत आराम से लगाना है। तो अभी जैसे ही आपका ये प्रोडक्ट लग जाता है, even after putting this product, आप देख रहे हो बालों में कर्ल्स आ गए इनकी बहुत, हमारी जो क्लाइंट है इनके बालों में ऑलरेडी काफी कर्ल्स हैं, तो इसको प्रोडक्ट को लगाने के बाद में आप देख रहे हो इनके बालों पे ऑलरेडी कर्ल्स आ गए। अगर ये क्लाइंट विदाउट, अभी जैसे अभी हम लोग उसका, अभी आप देख रहे हैं हम लोग Diffusre यूज कर रहे हैं, अगर हम Diffusre नहीं भी यूज करते तो उनको नेचुरल भी ड्राई करने के लिए देते ना, तब भी इनके कर्ल्स आ जाते हैं। लेकिन अभी क्योंकि हमें सैलून से अभी इनको पार्टी में जाना है तो हमें सैलून में पता होना चाहिए कि हम कैसे काम कर रहे हैं, तो हम लोगों ने उसी तरीके से Diffusre, ये जो Diffusre है उसको यही काम है। आप देखते होगे आपके पास ड्रायर में एक इस तरीके से राउंड शेप का एक जो आता है गैजेट जो आता है, उसको हम Diffusre बोलते हैं, जो हम लोग कर्ली बालों के लिए यूज करते हैं। बहुत सारे स्टाइलिस्ट सोचते हैं अरे यार ये क्या है, समझ में नहीं आ रहा, इसको कहाँ यूज करना है। इसको कर्ली बालों के लिए यूज करना है, नेचुरल ड्राई करने के लिए। इवन अगर आप ब्लो करते हो ना, अगर आप Diffusre ना लगाओ और आप ब्लो करो खाली ड्रायर से, तो भी आपके बालों के अंदर जो ये कर्ल्स हैं ये नेचुरल कर्ल्स नहीं आएंगे। तो अगर आपको नेचुरल कर्ल्स चाहिए तो आपको क्या करना है, Diffusre यूज करना है। Diffusre से पहले आप लोगों ने देखा होगा मैंने क्या किया, पहले हेयर वॉश किया, दोबारा बता रहा हूं आप लोगों को ताकि आपको क्लियर हो जाए। पहले हेयर वॉश किया, हेयर वॉश करके शैम्पू कंडीशनर, शैम्पू कंडीशनर करके जो हमने प्रोडक्ट लिया उसको हम लोगों ने अच्छी से हीट अप किया। हीट अप करने के बाद में फिर उसके बाद हम लोगों ने पूरे बालों पे प्रॉपर लगाया। पूरे बालों पे लगाने के बाद में अब हम इसको बहुत आराम से, वेरी स्लोली, बहुत आराम आराम से हर जगह पे Diffusre से हीट दे रहे हैं। Diffusre की जो हीट होनी चाहिए वो फुल ब्लो और मीडियम हीट होनी चाहिए। बहुत ज्यादा फुल हीट मत दो अगर स्कैल्प के पास कर रहे हो आप, जैसे एज, एजेस पे कर रहे हो बालों के, वहां पे आप फुल हीट दे सकते हो, चलेगा, लेकिन एक जगह पे रोको मत। Keep moving, keep moving, keep moving, keep moving. मैं आपको एक चीज बताता हूँ, कर्ली बाल सबसे ज्यादा खूबसूरत बाल होते हैं, लेकिन हमारे इंडिया में स्ट्रेटनिंग का पता नहीं, मुझे समझ में नहीं आता लोगों को स्ट्रेटनिंग में क्या मजा आता है, लेकिन जिनके बाल कर्ल्स है ना, वो गॉड का गिफ्ट है, ये समझ लो, it is a God's gift. लेकिन हमारे यहाँ पे इस स्टाइल को लोग समझते ही नहीं है और उठा करके स्ट्रेटनिंग करते रहेंगे। ये देखो कितना प्यारा लुक आया, this is the look what I want कि एवरीबडी शुड कैरी। तो ये है हमारा आज का लुक। I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा आज का ये भी लुक। बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं है कि कर्ल्स क्रीम कैसे यूज करनी है, कहाँ यूज करनी है, तो मुझे लगा कि आप लोगों को आज इसकी भी ट्रेनिंग दे दें और इसी तरीके से आपको करना है। Natural, it should be very natural. एक तो इसमें कर्ल्स क्रीम में क्या है कि बहुत शाइन आता है, बहुत कमाल का होता है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको आज का ये टॉपिक कैसा लगा, बताइएगा जरूर। मैं आप लोगों के कमेंट सब पढ़ता हूँ। आज का ये टॉपिक आपको कैसा लगा, मैं आप लोगों के कमेंट का वेट करूंगा। Thank you so much.
अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूं हमारी एकेडमी का प्रीमियम, इसको मैं बोलूंगा प्रीमियम। पहले हमारे यहाँ पे डिप्लोमा कोर्स होते थे, अभी प्रीमियम डिप्लोमा कोर्स होने वाला है आपका, प्रीमियम डिप्लोमा कोर्स। अभी इसमें प्रीमियम क्या है उसके बारे में बताऊंगा, इंटेंसिटी क्या है उसके बारे में बताऊंगा। पहले हमारी एकेडमी में जो कोर्सेज थे वो तीन महीने का था, girls hair cut and chemical पूरा कोर्स थ्री मंथ्स का था। अब हम लोगों ने उसको पांच महीने का कर दिया, फाइव मंथ्स। पांच महीने में आपका पूरा course girls hair cut and chemical का करने वाले हैं। वही पांच महीने का क्यों किया? जैसे मैंने आपको बताया प्रीमियम बनाया उसको, प्रीमियम कैसे, इसमें इंटेंसिटी प्रैक्टिकल की और डाली है, प्रैक्टिस की और डाली है। जितना यहाँ पे प्रैक्टिस करोगे, बाहर जाके ना आपको इंटर्नशिप की भी जरूरत नहीं है। बहुत सारे बच्चों को इंटर्नशिप की जरूरत पड़ती है, बोलते बाहर जाएंगे इंटर्नशिप करेंगे उसके बाद, उसकी भी जरूरत नहीं है। अकेडमी में पांच महीने का जिस बच्चे ने कोर्स कर लिया वो बाहर जाने के बाद में सीधा सैलून के फ्लोर पे जाके काम करेगा, इतनी गारंटी लूंगा मैं। और मैं सच बता रहा हूं, मैं लूंगा गारंटी। आपकी गारंटी है वो मैं नहीं लेने वाला मैं, कि मैं कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा उसकी गारंटी मेरी नहीं है, वो आपकी मेहनत बताएगी कि आप कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे। मैं हमारी गारंटी लेता हूं कि हम लोग आपको प्रॉपर सिखाने वाले हैं, बहुत मेहनत करने वाले हैं, आप लोग को सिखाएंगे प्रॉपर। मैं फिर बोलूंगा, आपकी गारंटी नहीं ले रहा, मेरी गारंटी ले रहा हूं कि मैं अच्छा पढ़ाने वाला हूं। हमारी एकेडमी के टीचर्स आपको अच्छा पढ़ाने वाले हैं, थियरी, प्रैक्टिकल कंप्लीट। टाइमिंग है बारह बजे से छह बजे तक।
मंडे से सैटरडे। वर्सोवा अकेडमी जो हमारे बीच के सामने है, एड्रेस आपको मिल जाएगा। और डोंबिवली अकेडमी जो डोंबिवली वेस्ट में है, ठीक डोंबिवली वेस्ट स्टेशन के सामने, वॉकिंग डिस्टेंस है, आजू बाजू में भी हो तो इजी रहेगा आपके लिए। तो I hope मैं आपको यहाँ तक समझा पाया हूँ। अगर आपको करना है तो अभी के अभी करो, क्योंकि पहली तारीख को क्लास शुरू हो जाएगी। Thank you so much for watching this. Love you all, take care, bye bye, जय हिंद, जय भारत। अभी के अभी व्हाट्सएप करो, कोई भी डाउट होता है ना वॉइस मैसेज करना, ताकि हम लोग समझ पाए। Bye bye.